So hey guys welcome back to my new video. एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि ईजिली PR हम कैसे ले सकते हैं canada में जस्ट आफ्टर स्टडीज़। कि अब लोग सोचते होंगे कि ये कैसे पॉसिबल है कि बिना PR पॉइंट, मतलब बिना पॉइंट्स के या बिना जॉब एक्सपीरियंस के आप सीधा स्टडी के बाद PR कैसे ले सकते हो। भाई तेरा दिमाग ख़राब है क्या, तू क्या बोल रहा है, एक बार सोच ले। पर ये चीज़ ना पॉसिबल है। मेरे को पहले लगता था कि सिर्फ canada आके डिप्लोमा करते हैं जो लोग, वो मूव करके PR लेते हैं। जो मास जो इंडिया से डिग्री करके आते हैं, मास्टर्स करते हैं ना यहाँ पे आके, वो उनको यहाँ बैठे बैठे PR मिल जाती है। पर कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इंडिया से डिग्री करके आते हैं और यहाँ पे कुछ ऐसे कोर्सेज करते हैं ना जिनको शायद जॉब करने की भी नीड नहीं है, canada वैसे ही इतने पॉइंट्स कर देता है कि PR हो जाती है। तो बात करने वाले हैं कुछ ऐसे कोर्सेज़ की, कुछ ऐसी फील्ड्स की जिसके तुरंत बाद आपको PR मिल सकती है canada में और आप एक अच्छी ज़िंदगी बहुत अर्ली एज में जीना स्टार्ट कर सकते हो canada में, बहुत अच्छे पर्क्स, बहुत अच्छे बेनिफिट्स उठा सकते हो canada में। तो स्टार्ट करते कि काइंड ऑफ आपकी जो जर्नी की शुरुआत होती है ना, वो canada में हमेशा यूनिवर्सिटी या कॉलेज से होती है। तो हर कॉलेज, हर यूनिवर्सिटी एक ऐसा कोर्स, मतलब हर कोर्स जो मेन कोर्सेज होते हैं ना जिससे प्री PR में पॉइंट्स आ जाते हैं, वो हर यूनिवर्सिटी इशू नहीं करती। फॉर एग्जांपल वैंकूवर में या फिर ब्रिटिश कोलंबिया में BCIT करके यूनिवर्सिटी है या टेक्नोलॉजी कॉलेज इंस्टीट्यूट है, British Columbia Institute of Technology, उसमें कुछ ऐसे कोर्सेज हैं जिसमें अगर आप वो कर लोगे तो आपको डायरेक्ट PR मिल जाती है। जैसे मेरा रूममेट है जो दूसरे रूम में रहता है, करण नाम है जिसका, मेरा भी करण है उसका भी करण है, तो उसने शायद IT से रिलेटेड कोई कोर्स किया था एंड उसके पॉइंट्स वैसे ही इतने बन गए थे कि उसको डायरेक्ट पढ़ाई के बाद PR मिल जाती है। पर कोविड के टाइम पे वो अप्लाई नहीं कर पाया एंड PR उसको एक साल बाद मिली एंड आज वो एक बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहा है, काइंड ऑफ आई उस कॉलेज से पढ़ के IT का कोर्स करके ऐसी ज़िंदगी जी रहा है कि आज वो एग्जाम्पल ना, वो पीछे खड़ा है, उसको बोलने की नीड नहीं है, वो उसकी कार बोलती है मस्टैंग, ठीक है। तो एक IT का कोर्स हो गया गाइस। दूसरी चीज़ क्या है कि जो जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा डिमांड है ना canada में, जो सबसे ज़्यादा मांगा जाता है, जो सबसे ज़्यादा डिमांडेड है, वो है भाई मेडिकल कोर्सेज। अगर आप मेडिकल बैकग्राउंड के बंदे हो ना, फॉर एग्जांपल आप नर्स हो, नर्सिंग का कोर्स किया आपने, फार्मा का कोर्स किया, आप डॉक्टर, आप डेंटिस्ट, आप मतलब किसी भी मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हो, तो canada आपको एनी डे PR मतलब काइंड ऑफ कम एक्सपीरियंस में PR दे सकता है, क्योंकि मेडिकल फील्ड की जो डिमांड है ना वो हर जगह पूरे वर्ल्ड में है, ठीक है। आप यूएस में जाओगे, यूएस वाले भी आपको मिनट में उठा लेंगे, आपको वर्क परमिट दे देंगे, एच वन बी जो भी होता है, उसके बाद आपको ग्रीन कार्ड ऐसे मिल जाएगा, क्योंकि एच वन बी, क्योंकि जो मेडिकल फील्ड है ना वो उसकी रिक्वायरमेंट कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। और इंडियन डॉक्टर्स जो है ना, उनकी जो इंडियन डॉक्टर्स है, जो उनका लर्निंग पावर है, जो सोचते हैं, जो उनकी स्किल्स होती है ना, वो किसी डॉक्टर के पास नहीं हो। यहाँ पे मैंने खुद एक्सपीरियंस किया, क्योंकि यहाँ के डॉक्टर्स को कुछ नहीं आता गाइस। तो वो चीज़ है।
एंड अगर आप इंडियन इंडिया से एम बी बी एस या फिर अगर आप एम बी बी एस का कोई भी कोर्स या मेडिकल का कोई भी कोर्स करके आ रहे हो ना, या आप canada में आके भी कोर्स करो तो आपकी पहले तो सैलरी लग जाएगी एक डेढ़ लाख डॉलर, आपको ईजिली एक, एक, एक डेढ़ लाख डॉलर मिल जाएगा। एंड उसके बाद आपको PR में ऐसी हेल्प मिलेगी कि मतलब बाकी लोगों को दो साल या एक साल का एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, आपको शायद छः महीने में PR मिल जाए, तीन महीने में PR मिल जाए, क्योंकि आप मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हो। तीसरी चीज़, अगर आप IT department से हो ना, for example software engineer, C S C वगैरह, मतलब जो भी IT वाले बंदे हैं ना, उनको तो गवर्नमेंट, क्योंकि यार Vancouver is kind of IT hub, Seattle एक IT hub है यूएस में, तो IT बंदों की आप कभी भी देखना, बड़े बड़े जो आईआईटी से पढ़ के सुंदर पिचाई कितने आगे चलेगा, गूगल का सीईओ है। तो अगर आप IT department से, आप आईडी IT background से हो ना, तो आपको PR क्या आप एक बहुत अच्छा फ्यूचर देख सकते हो canada में, और आपको PR बहुत ईजिली मिल सकता है। आपको कोई एक्सप्रेस मतलब सीधे एक्सप्रेस एंट्री होगी आपकी, आपको कोई स्कीम्स, आपको कोई पॉलिसीज़, आपको कोई प्रोग्राम्स के थ्रू जाने की नीड नहीं पड़ेगी canada में PR लेने के लिए। एक और चीज़, अगर आप मैनेजमेंट बैकग्राउंड में कुछ अच्छे एमबीए भी अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में करते हो, आप फाइनेंस में करते हो, या आपने सीपीए भी करा है ना, तब भी आपको PR के चांसेस आपके बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं। आपका पैकेज ही शायद लाख डेढ़ लाख डॉलर का लग सकता है। स्टार्टिंग में नब्बे से स्टार्ट होगा या अस्सी से स्टार्ट होगा, पर एक सर्टेन पॉइंट पे आप लाख डेढ़ लाख तक पहुंच जाओगे। एंड लाख डेढ़ लाख डॉलर कोई छोटी बात नहीं है। अगर अब मैं I N R में बताऊँ ना, इसे कन्वर्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि सब चीज़ें डिफरेंट है। तो अगर मैं I N R में बताऊँ तो साठ सत्तर लाख रुपए बन जाता है एक लाख डॉलर, और डेढ़ लाख काइंड ऑफ नब्बे लाख के करीब। तो वो चीज़ है एंड आप कर सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें थी। फील्ड जॉब्स में बहुत पैसा यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल प्लम्बर हो गए, कारपेंटर हो गए, टेलर हो गए। अगर आपको कोई भी फील्ड वर्क आता है, आपको गैरेज मतलब आपको ऑयलिंग का काम आता है, आपको मैकेनिक का काम आता है, तो बहुत पैसा है। क्योंकि आप एक टेलर एक नॉर्मल सी ऑल्टरिंग करने के, ऑल्टर करने के तीस चालीस डॉलर ले लेता है। तो सोचो अगर दिन में दस जीन्स भी ऑल्टर करेगा तो तीन सौ चार सौ डॉलर कहीं नहीं गया। तो ये था कुछ चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहता था एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और भी चीज़ें और भी वीडियोस कुछ ऐसे टॉपिक्स पर लाता रहूँगा जिस पे आप लोगों को, जिससे आप लोगों की हेल्प होगी। PR की है, PR से रिलेटेड बातें करूँगा। एंड किसी दिन एक ऐसे बंदे जैसे क्या पता मैं अपने रूममेट जो करण लूम्बा उसको एक दिन वीडियो में लेके मतलब उसके एक्सपीरियंस शेयर करूँ। डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों को वीडियो में लेके आऊँ ताकि वो लोग एक्सपीरियंस शेयर करें। एसोसिएट्स ऑफ आर्ट्स का मेरा जो वेंडीज़ में काम करता है, साथ में दिलप्रीत नाम है, क्या पता मैं उसके साथ भी कोलेबोरेशन करके एक वीडियो निकालूँ। दूसरे यूट्यूबर्स के साथ भी ट्राई करूँगा कोलेबोरेशन करने का, उनका एक्सपीरियंस बताने की कोशिश करूँगा कि उनका कैसा चल रहा है, उन्होंने यहाँ पे आके कैसे सर्वाइव किया, या यहाँ के PR लोगों को या यहाँ पे उन लोगों से बात करने की कोशिश करूँगा जो बीस तीस साल से यहाँ पे रह रहे हैं, दस साल से यहाँ पे रह रहे हैं, जो इंडिया से बहुत टाइम पहले आ गए थे।
या फिर नॉर्मल रैंडम लोगों से बात करूँगा, उनका एक्सपीरियंस जानूँगा, जॉब से रिलेटेड, PR से रिलेटेड, canada की लाइफ स्टाइल से रिलेटेड, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से रिलेटेड, सब चीज़ों से रिलेटेड उन इस एक काइंड ऑफ वीडियोस आया करेंगी एक टाइम के बाद, क्योंकि अभी चैनल ग्रोइंग है तो ये चैनल जैसे ही अच्छा ग्रो करने लगेगा तो वैसा कंटेंट देखो धीरे धीरे ना बंदा क्वालिटी या इंक्रीज़ होने लग जाती है। पहले मैं सिर्फ कैमरा दिखाया करता था, अपना चेहरा नहीं दिखाया करता, तो उस चीज़ को भी अब इम्प्रूव कर रहा हूँ। And thank you guys for supporting me. आप लोग सॉरी यार मैं कमेंट्स के रिप्लाई नहीं कर पा रहा क्योंकि फाइनल एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। मैं इंस्टाग्राम पर रिप्लाई नहीं कर पा रहा क्योंकि फाइनल एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। तो एक बार फाइनल एग्ज़ाम ख़त्म हो जाए, सबके कमेंट, सबके इंस्टाग्राम मैसेजेस के रिप्लाई कर दूंगा। So thank you guys for supporting me. अगर ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक करो, नहीं पसंद आई होगी तो डिसलाइक करो। चैनल को ऐसे सपोर्ट करते रहो। Do like, share and subscribe my YouTube channel Karan in Canada. ऐसी वीडियोस के साथ हर दिन आता रहूँगा, हर दिन नहीं तो हर दो दिन में आता रहूँगा। Thank you for watching this video. Till then do whatever you want do, do not trouble your mom and dad. Bye bye.